ने अट्लू सम्झो जेम आपण काम करेशने सल्षी तो पांच काम करेशनों व्याहिए यह कार कंज आकम आपणों आनद आपत्यों आप्रोम ही शास्थी. मैं खबर नहीं तमें लोको विदान्ना कटला अभ्यासी छो पन आपड़ा सनातन धर्मनी अंदर द्वैत अद्वैत द्वैत अद्वैत शुद्धा अद्वैत विशिष्टा अद्वैत आई बदी बहु धारावों छे आज यारेमू रहस्यार्थ माँचुने त्यार मने एटलो संतोष थाए कि बद्धी धारावों छार रहस्यार्थ माँचे बद्धी धारावों छार रहस्यार्थ माँचे अने बद्धाने भे ताप बोजे भई बद्धी धारावों छार रहस्यार्थ माँचे केम तमने कव महराजने मुक्तों साथे चे के जुदा चे महराजने मुक्तों एक चे के अलग चे एके चेन अलग चे क्यारेक एक चेन क्यारेक अलग चे आब दी जे वातों चेन ये द्वाइत, अद्वाइत, शुद्धा द्वाइत, विश्टा द्वाइत, ये चे रमेज भाई बीजू काईज नथी अद्वाइत छे न अद्वाइत छे इकाई आत्यारे अद्वाइत ने अद्वाइत न थी अत्यार तो छो अबज करता वधियाज अद्वाइत क्या आए वो मुक्त स्थिती जारे प्राप्त थाय छे तो अद्वेत छे तो अद्वेत चे, रस्बस नथी थाई शक्ता, तो अद्वेत छे, शुद्ध अद्वेत होई, तो केवल मुर्ति मा रस्बस बिजु काईद नथी जानतो, शुद्ध अद्वेत. विशिष्टों सव पोत पोतानों थोड़ू पकड़ी राखे महराज केएचे सतु अतिस नहे करीने जारे महराजना स्वरुप मां क्यारेक लीन थी जाएचे अब अधी तमें बोज जीना महराजे सारंगपुर्णा सत्तरमा वचना मृत्मा जेम जेम द्रष्टी सुक्स्म थती जाए तेम तेम पारपणु जणातु जाए अब आ द्रष्टी सुक्स्म करवा क्या जाओ जेम जेम द्रष्टी सुक्स्म थती जाए तेम तेम भगवाननु पारपणु जणातु जाए सारंकुर सत्तर मद्यच नू छिल्लू भगवान ने जिटला रोप गोण सामर्थी अश्वरी युक्ता आपने जान्या होई ने एटला रोप गोण सामर्थी न अश्वरी भगवान ये मुक्त ने आपेच कोण आपेच है जवाब जोईशे भईयो डॉक्तर साहिब कोण आपेच है जिटला रोप गोण सामर्थी अश्वरी युक्त महराज ना स्वरूप ने जे माने जे एने महराज जटला रोप गोण सामर्थी न अश्वरी आपेच है वाद पकड़ाई तमने हाँ के नमा बुल पकड़ाई जे कोने आपे छे? तो मुझे आपे छे? पथी यह में कग सबärtीक है की महाराज आपे छे . आनि जो económ कैसे महाराज आपे छे तो आती जहानों को शामांते बळी मरे छे? लघ्टुनja ड़ीन governments . जहने जोतो नाथिन? जहने आपवनों नथिन? लेवन न फितुutan यहने केम बलत्रा थाई शेका हम हो एन आम ना हो एन तीजु शेन, चौतु शेन, पांचमु शेन यहने सुन थाई शेका हमे रही गया और तमें लही गया अमें वातु करता रहा और तमें माबाप खाईन उभा थेगया महराज यहम केए छे, मुक्तन आकार दिव्य छे, मुक्तो ना जे, उपास्य छे, यह पन सदा साकार छे, मुसिबत यह छे, सदा साकार छे, छता पन कोई व्यक्ति यहने समझी शक्ता न थी क्याम समझी शक्ता न थी, फरिवेदान्त माज जेश लोको निराकार मानेश, निराकार मानवनों कारन एकज छे, महा तेज पुंज, तेज ना पुंज स्वरुप मुर्ती देखाए छे, जे स्थिती न थी प्राप्त करीशे, क्या एनने मुर्ती नो वास्तविक आकार देखा तो, न थी, 2000 वल्टेज नो फ्लड मुक्यों होए न, आपणे जोहिए, बंद होए, क्यारे नी ट्यूब केवीचे देखाए, देखाए ने, पन चालू करिया पसी देखाए, ट्यूब नो आकार केवो छे यें, तो मुर्ती मा तो अनन्त, अनन्त, काल, सुधी एक सर्खी तेजनी छटाओ छुटे छे, क्यारे देखाए के आनो आकार केवो छे यें, जारे बापा कुरुपा करे, मुनी स्वामी कुरुपा करे, के, इस्वरचन्दा स्वामी कुरंदावन स्वामी जेवा महा मुक्त कुरुपा करें माथे हात मुके ने, क्यारे खबर प बन छे अटले देखाई छे जो ए चालू थाई जशे तो टीबनो आकार देखा तो नथी आतो एक माईक वस्तु छे पड़ समझवानी वात ए छे कि तेजस्वरूप जे भगवान नू छे एनी उपासना करी करी ने ज्यां सुधी साधर्म पणाने पराप्त नथी करता त्यां सुधी ए भगवान ना आकार नू जे ज्ञान छे एकोई गम्मेटला शास्त्र नू अध्येन करे मनन करे स्रवान करे पण ये कारिय अशक्य छे स्रीजी महाराज गरतालना वचनामरत्मा येम के आत्मदर्शन अन परमेश्वर्ना साक्षातकार नू पण येज साजन छे सत्पुरुष्णे विशे प्रीती ये जला के महामुत्तो छे येमनो जेने समागम थाई छे ये नेज ये वाद समझाय छे आगल महाराज येम के चे के एज ये भगवान चे दाम्मा रया चे तेजोमाई स्वरूप चे एज भगवान कुरुपा करेने पुर्थ्विने विशे प्रगट थया थका सभामा सर्व जुन्ना नयन गोचर वर्ते चे तमारा इस्टदेव चे अंगीकार करे चे एक सब्द उन खाई ग्यो तमने खबर पड़ी कयो खाई ग्यो कल्याणने अर्थे आउन खाई ग्यो कल्याणने अर्थे प्रगट थाए चे अन कल्याण अज करे चे महराज आवे के महराज ना मोटा मुक्तो आवे बेज काम करवाना छे यहुने एक ज काम करवानु छे मुर्ति आपफी भीजु कोई ज काम नथी महराज नू के नथी मोटा नू बापा स्री भूस दर्शन करवा गिया आशे के समयो करवा यह अनकोट करवा गिया अकुन पाचा आवता ता नारण पर आयो शुम मोट चड़ी ते नारण पर मां पांच भक्तो बेगा जेक सभाकर ये लिमडा नीचे सभाकर इन बेठान मोध्यू यवस्था सर्खी चाले छे त्या मोटो जबर पत्थरो आयो नारण पर गाम चे गाम नेपादर लिमड़ो चे लिमडान नीचे बापा बेठा चे अगल मोध्यू पाइथरो चे पांच दस अरी भक्तो बेशे ना बेशे त्या पत्थर आयो पत्थर आयो येने निशान करेलू बापान। कि बापानू निशान लेलू पत्थर पड़ेव मोधिया उपर कणभी भाईव अकलाना उबाद हे गिया के अरी जयतना बापा के अचला आखलाव सोचे ना तो के आम पत्थर मारे ते काई चाल तूशे बापा के पकड़ी पार्षोत सू करशो अरे आ लिम्ड़ान थड़ी बांदिन मार शू बापा के यहां चाल आखलाव के तमारा अपर आत करубли के अनै बापा के अम ओद्या उपर बेसवाई आखला त्या्यार संकलप करें तो हां आरे वाथों सांभडी शू एक पत्थर पडुअ अन्त मे अखो शंकल्प तमारा बढ़ली नाकिव एक पत्थर यारा आखी क्रिया बत्थर जिटलाई नाई? यहां करण बापा उबा थेगी आन मोधियापर पत्थर पिड़ो जोनी पत्थर उपर पग मुखी आमाम पत्थर उपर पग फेरोता फेरोता के अमारे तो यहनुई कल्याण करवो छे एटलू ज नाई यहनी सात-सात पेटी ने अमारे दाम्मा ला पारवोस एने? हवे लिमबडे बांधोस के? वात इटली छे महराज एने मोटा आ ब्रह्मांड मा आवे छे ए महरा ने तमारा जेवाजे होई छे एने पोता नी मुर्तिनु सुख आपवा माटे आ ब्रह्मांड मा आवे छे महराज आ ब्रह्मांड मा आवे छे पोता ना मुक्तो ने साथे लावे छे एने पोता नी मुर्तिनु सुख आपे छे आवी वात आपड़ा श्रावन करिये छिए छताए घणा लोको ने आ वात पचती न थी मुन साड़ा पांचे बन करवा नोजु वात पचती न दे एटले महराज पचे आगल थोड़ी वात के छे अती महत्वनी वात महराज के ए भगवन जे प्रत्यक्ष तमारे सामे बेठा छे ए भगवन जे तमारा इष्टदेव छे ए भगवन जेनी तमे उपासना करो छो ए केवा छे सरवना नियंता छे एक केवा छे इश्वर ना पण इश्वर छे सरव कारण ना पण कारण छे सरव परिवर्ते छे न सरव अवतार ना अवतारी छे आ कोण बोले छे सरव जी महराज पोते पोता नो परिचे यापे छे तमने ख्याल छे गिता जेनी अंदर पंधरम अध्यायने पुर्षत्तम योग यहू नाम आप्यो छे पुर्षत्तम नो योग वचनाम्रत नो नामा करण करवा बेशुने तो आ वचनाम्रत नो नाम पुर्षत्तम योग वचनाम्रत आप्यो पुर्षत्तम पोते पोता नी ओलखान आपे छे स्तरवना करता चे, स्तरवना नियंता चे, इस्वरना पन इस्वर चे, एक भैके, आमा वली हुँ मोटीवाद थे, गर्ना बुवन, गर्ना डाकला, स्वामी नारणी आगल, स्वामी नारणी ना साधुन, स्वामी नारणी ना बगत बेठा तन, स्वामी नारणी कि दुम भग इस्वर उना पन कोई इस्वर छे यम शास्त्र माने चे, उने सरπोपरी चे अने चेश, कें शास्त्र मा लेकिए तमिस्वारानम परमम महेश्वरम तम देवतानम परमम च देवतम जो बहे आतो अमारा अराबापा ययके दू अमारा आराद्य के दू अटले अमेम्हेन मानिऊ पनो तहने इह ना पचतु होय तो भीजा शास्त्र जनेतूं वेद के जो जनेतूं उपनिशद के जो यनों एक जम्मत छे इस्वर अनेक छे पनी एक इश्वर छे के जी अनेक इश्वर नो पाण परमेश्वर छे अनेक यवा छे नियंता करनारा जगन नियंता हो छे पनी तमाम नियंता हो नुँ नियमन करनारो पन कोई परब्राम छे वात येटले नथी अटकती हुँ याम कवचु तमे एने स्वामी नरण क्यो तोई बले तमे एने सहजानन्द क्यो तोई बले तमे एने सत्य क्यो तोई बले तमे एने परब्रम कहो तो पन बले तमने चाहे नाम आपो पन सरव परी सरव अवतार ना अवतारी कोई छे अने छे वचनामर थीपन साबीत करीशक आए, संतोने वातो थीपन साबीत थाए, एटलूज नहीं तमें दुनियाना कोईपन शास्त्र उठाओ, तो तमाम शास्त्र एक मतेयम केई छे, कि आ अनन्त कोटी ब्रह्मांडो ना नियंता को एक परब्रम तत्वा छे, तो हुँ याने एटल एनेज अमारा मुक्तो पोताना आराध्य केई छे, बस अना थी वदारे बिजु काई समझवानी जरूर, नथी आटली वातनी घड जारे जीवमा बेशे छे, त्यारे, स्रिजी महराज यम केई छे, कि परब्रम पुर्षतम नारणने विश्य सरवो परीपनानी द्रड उप वासना थाई छे, घणा लोको यम पूछता होए छे, कि अवतारे ने अवतारे नो भेद छे खरो? सरव अवतार पुर्षतम मा थी थाई छे, सरव अवतार पुर्षतम मा लिन थाई छे, पसे भेद पाड़वानी जरूर क्या थी आवी? जो भई, अमें भेद पाड़े होत तो अमें जवाब आपत? मारो पिल्लो जवाब, में भेद पाड़े होत तो हूँ जवाब आपत? आ वचनाम रुद यहम केए छे, सरव अवतार ना अवतारी छे, अटला अवतार ने अवतार येवो भेद कोणे पाड़े हो? भेद कोणे पाड़े हो अवतार ने अवतारी नो? स्रीजी महराज ये पाड़े हो? स्रीजी महराज भेद पाड़े छे अवतार ने अवतारी न तो केवी रिते चेन केम छे ये काँ स्विकार करीले ये काँ पचेन मल त्यार वाद पुछीले जे आपड़े येमा पड़वो नथी अमारा तो एटलू चे जे मलिव चे ये मजानू छे अने महाराज तमें विचाहर करो महाराज किटलू चोखू करे चे सरवा अवतार ना अवतारी चे एटलू के नेटकिया नहीं महाराज कि ये भगवान ना पुर्वे गणाक अवतार थया चे ये गणाक अवतार थया चे ये पन नमस्कार करवा योग्ये चे और पूजवा योग्ये चे क्या लाएवो तमने रश्यार्थ मां प्रश्ण करियो तो अवतार थया चे अनू केम समझवो बापा स्रे स्पष्टता करी अंतरिया में शक्ति ये महराज ये मारेन काम करियो पन काम करना रहो तो एक महराज अज छे नमस्कार करवायोग्य चे पुजवायोग्य चे पन उपासना करवायोग्य कोण चे जयने आपड़े स्वामी नाराणी कये चे जयने आपड़े सहजानंद कये चे जयने आपड़े इस्टदेव कये चे जयने आपड़े सवारसांज आर्तिस्तुतिने पुजा करिये चे यह वपाशना करवा योग्यों चे उपासना करवा योग्यों यह स्वरूप छे क्या विवेटे वपाशना थाय ध्यान ऐथ ही बार निकलो ने अडलेजे संस्थानन स्टाल चे ने, मां मामानी एक भूख छे ंड्यान ये ले जो लगभग एक कल्लाकना प्रवचन्न ये संकलन छे एक कल्लाकना प्रवचन्न अंदर उन तमने एक वात मजानी वात को ये बुकनी ताकात केटली चे ये मारोव अनुभवेलो प्रयोक को दवे मारे 25 वरस्ता हैं उसाधू थिवेन लगभग छेला 5-7 वरस बाद करो तामे 17-18 वरस संस्कृत बन्या ठ्रो आउट संस्कृत लखवानू आवे तो गुजराती लखवा मा भूल पड़े हिंदी लखवा मा भूल पड़े संस्कृत मनें आटली ग्रिप पकड़ी, थ्रू आउट संस्कुरूत ने एमाई पाचु ग्रामर, पची वेदान्थ जारे हमें थिसिस पिलो सब्मिट करवानो थियो, रजिस्टेशन थाई गियो जीव इश्वर माया ब्रह्मने परब्रह्म, वचनामरोत वातो शास्त्रो बदा माती में रेफरेंस जाथी जाथी आवे त्याथी छूटा पाड़ी पाड़ी अने अलग-अलग फाइलो बनाए दी दी बद्धू मघजमा उत्रे पनाव ब्रह्म मघजमा उत्रे ने, शब्दो माँ पकड़ाई यो पनार रियली ब्रह्म छेशनु यहां, मघजमा उत्रे जने यहमा कहिं कामकाज प्रसंगे अम्दावाद आवेलो यह चगन बापा आता, मुकेश बय आता, विजय बय आता ने कईक वात मा थी वात निकली और में किदुक लावन बदा पुस्तक में आलों खबर ने यह बद्धाज पुस्तक नो स्याट लिदो और मने गाडी मा आथ मा एज भूक आवी ध्यान ध्यान प्रत्य थोड़ू यह उखरूक लाव जानिये तो खराक करिये ने तो काई ने द्यान साइड एवाँची, साइड बी वाँची, बेवार वाँची, कंडारी पुस्ता पुस्ता यह ब्रह्म तत्व जे 15-70 वरस सवारे चार वागे उठिये त्यार्थी वलगिये जे पकड़ातू नोतू यह मात्र ने मात्र यह ध्यान पुस्तक्ति खुली गयो पठाक देन में आको थिशी सम्विट कर दीतो बोला महराजनी केविरिती उपास्ना थाए एक साथे पंच विशे नू सूख केम आवे ब्रह्म निरवयव चे तो निरवयव ब्रह्म थकी एक साथे वगवान्ना शुरुपनो आनंद केविरिती लेवाए मात्र ब्रह्मनून यहमात ब्रह्म करता भी आगल परब्रह्मनी उपास्नानों रस भर्यो चे पन स्पष्टी करन जे थियू सर्वत हपाणि पादम तत सर्वत तोक्षी सुरो मुखम ब्रह्म केवू चे सर्वत हपाणि पादम बध्य जना पग चे बध्य जनी आखो चे बध्य जना पग चे आज बधी वातो आती नि गीतामा वांचुतुने नि मात्रने मात्र एक ध्यान थी खुली गियू येटला माटे आपड़ा शास्त्र आपणने यम केए छे कि आज सम्झो तोई भले लाख वरस केड़े सम्झो तोई भले आ वात सम्झे छूट क्योँ इहुचे दवेदीत सत्यमस्ति नोचेन महती विनष्टी उपनिशदवाणा यावु लख्यो इह चेद अवेदीत सत्यमस्ति आमंडप माजे वाद थाए छे अवेदीत जो जानी गया समझी गया सत्यमस्ति साची वाद छे नोचेत महती विनष्टी कामके भगवान दरिक वक्त आवो अवसर आपता नथी माटे प्रयत्न एवो करवानों जिवा महराज आपने आपनी नजर समक्ष देखाये छे और वानाज मुनिस्वामी वाद वाद थो आवतिकाले आपड़ा नीज मंदिर माँ वाला वाला गणशम महराज बिराजमान थावाना जए अचानक आम बेड़ पर सूतो तो खोली उन येज बात निकली कि मंदिर मा मुर्ती पदरावानी होई तो मुर्ती सनमुख होई और मुर्ती पदरावी देई अटले प्रति लोम थेजे क्यों सरण द्रश्टान गन्शा महाराज मंदिर मा बिराजमान थशे तो पदरावा लई जई एटले सूतियो सनमुख सिहासन नी सनमुख थिया महाराज और सिहासन मा बेशा रिदी ओटले तो कि प्रति लोम थेगियो एम आपने दर्शन करिये ची आपने नजर समक्ष ये सनमुख ना दर्शन चे जम सिहासन मा पदराविये ची एम आपना मा पदरावि देई एटले सूत थेगियो प्रतिलम थेए गरिये आपऊ-फु थेए लक्षार्त थेए पचि कहीं करवानू बाके रहतों नथि समझ वानू ये टलो छे एहसे दवेदित सत्य मस्ति जो समझी शकाये चे तो उपने शदयम कहे चे कि सत्याचे नथि समझी सकातो तो महत्ति विनस्ति जो बापा एक वाद कैन पूरू करो एक जिग्या यह लख्यू छे सर्वदेव नमस्कारम केशवम प्रति गच्छती आकाशा पतितम तोयम यथा गच्छती सागरम आकाश माथी पड़तू पाणी जेम सागर तरफ जाये छे यह कोई पणने नमस्कार करो भगवान नेज मले छे आप कोणे लख्यूनी यह कोई ने खबर नती पुन बोले बद्धाए परन्तु गिता जिमा भगवाने स्पष्ट लख्यू छे देवान देव यजो यानती देवतावनी उपासना करे छे यह देवतावने पामे छे पुतानी यानती भुते जिया पुतोनी उपासना करे छे यह पुतोने पामे छे पची लख्यू यान्ती मदियाजिनोपिमाम मारी जो उपासना कर्षे तो मने प्राप्त कर्षे तो हगे कोईने प्रश्ण थाए तो को हुँ आने तम्य मारीन उपासना करू तो गितामा स्पष्ट लख्यू यह प्यण्य देवता भक्ता इजन्ती स्रध्यान विता जो बिजा देवता ओना भक्तो स्रध्धा पुर्वक बिजानी उपासना करे चे तो यह मारीत उपासना चे पन अविधी पूर्वक नी गणाते नथी आपने बापास्रिय जे वाद कई छे, सद्गुरु जे वाद कई छे, गोपालानंद स्वामी ने गुणात इतानंद स्वामी जे वाद कई छे, ए वाद शास्त्रिय छे, और शास्त्रिय न थी, एपन आपना रदैमा स्पष्ट चित्र उपसे, एटला माटे जा वाद कई छे आ सभामंडप आ वात ने जरोरी गणतों न थी केम कहीं आतों महाराज अने मोटा ना विश्वासे चालना राचे परन्तु क्यारे कोईक चर्चा करवा आवे जो आपड़ा रदेमा आ वात नो ख्याल होई तो आपड़े सरलता थी अने समझावी शक्किये एटलेज अटलीज वात छे कि महाराज के मोटा कोई वात अशास्त्री करता न थे शास्त्र मात्रनों सार होई तो ये सद्गुरुनू वचन छे महामुक्तों वचन छे आपड़े जिटली द्रड़ता थी येमा आपड़े ओत प्रोथ थैश्यू एटलू आपने महाराजनी मुर्तिनू विशेश सुख मलशे एवो सार गड़डा अंत्य परकणना आड़त रिस्मा वचनावरतना माध्यमे मने मारी जे क्षमता छे ये प्रमाने समझाई छे बाकी महाराज, महारा गुरुदेव, मुक्तो और आप सव जे रिते राजी थाव जे रिते आपने महाराजनी मुर्तिनू सुख आवतु होई विशेश वो भक्तिनू आनंद आवतो होई इरी ते भजन भक्ति करिये आपने तो एटलू करवानू छे, बहुत गईन थोड़ी रै जाजू निकल गियू छे, थोड़ू छे, ये पार करवानू छे करण के देह छुटे, पछे आपने काई चिंता करवानी नथी मुकी दिदेला छे पण देह छे, अटले देहना भाव देखाये छे, अटले मुटाना वचनमा यथार्थ विश्वास बेस तो नथी आजे कृपा वर्षा महत सव छे, महराजना चरणों मा, महा मुक्तों ना चरणों मा प्रार्थना करिये आपना उपर यविक रूपा करेक आपने महाराजनी मुर्तिमा चिये, एवो जे आपनने मोटा ये कोल आएपो छे, मुर्तिमा चिये, आपनने महाराजनी मुर्तिमा राख्या छे, अना दी मुक्ता रस्बस भावे सुख लिधा करे छे प्रगट जाने आविना प्रगट भावनों सुख नई आवे चैतन्याने मुर्ति रूप करिने महाराजे साथेज राखेव छे आवाजे अनेक रस्मस भावना वचनों छे यहमा आपड़ी विशेश प्रतिती आवे यह प्रतिति द्वारा आपने महाराजने मानिये यही महाराजने नाने मुक्तना चर्णमा प्रार्थना साथे जय स्वामी नारण सरवावतारी इश्टदे बगवान स्टिश्वामी नारण यही मारी बाजु माज बगठा यवा पुझय स्वामी अन्या सहिता पाटना दरेक संतो स्वामा उपस्तित ब्रह्मनिष्ट शंतो रुषी कुमारो बदा बाड़को यजमांस्रियो अन्यवाला हरी बबतो बदाने भावती माराजय स्वामी नारे कुरुपा वर्ष महोत सव भवियता थी अने दिवियता थी उज्वाई रहयो छे आ सभामंडब मा ठंडक मला एटला माट यहा फुवारा चालू के राचे पानी ना फुवारा पन मने तो यह उलागे से काहे तो आनंद ना फुवारा आनंद ना फुवारास बन थाचे वलू मैक ने तरा पलियने हम पलिये आजे सभामंड़ शुवाद करिवी छगन बापाये मने वी वी वाद करे ली के ता में प्रगट उपर वादो करजो आजे प्रगट उपर वादो करवानी यह स्रिजी महारयजे बच्चनामृत्मा सद्गुरु गुनादितनन सम्य पोतानी वातोमा सद्गुरु गोपारनन सम्य पोतानी वातोमा सद्गुरु निष्कुडानन सम्य पोताना कावियमा सद्गुरु गोपारनन सम्य पोतानी वातोमा प्रगट विशे खूब लेखो छे प्रगटनो महिमा अत्यन छे अन कल्यान पन प्रगट थी जथाय छे परोक्षत की क्यारे कल्यान थतू नथी वच्चनामुरुत कार्यानीनु शात्मु आ वच्चनामुरुतमा महराज एवु बोले छे प्रत्यक्स पुरुषतमने विशे द्रड निष्ठा तेने ज आत्यनती कल्यान कईये छिये स्रीजी महराज एवच्चनामुरुतमा आत्यनती कल्यान कोने कि दू प्रगट भगवानने विशे निष्ठा प्रगट ने प्रोक्ष प्रगट एगले अधर्त्यु पर आपनी सामे बेठा होई एने प्रगट के वाई प्रोक्षतला पड़े एवु मानिये के महराज स्वीकरदाम्मा आचे एवु मानिये प्रोक्ष पड़े छे पन महराज अने संतो मुक्तो कायम ने माटे धर्ति उपर छे प्रतिमा रूपे निवातो रूपे आपनाने दर्शन आपे छे एवु जे मानू एप्रगटनी बगटी छे अट्यानती कल्यान प्रगट थी ज था परोक्षति क्यारे मुक्ति थाती नथी यदलेग मुक्तानन से में पताना पदमा किरतनमा लिखोचे है प्रगटने भजी भजी भाई इको नी कर्षो मन एक सर खोज राग्यों बगवाने मन गला मा इको आई पोचे प्रगटने भजी भजी पारपाय माघणा गिदगुनिका कपे वरुंदे कोटी व्रजतनिनार व्यभिचार भावेतरी प्रगटन्यू पासना सौति मोटी प्रगट उपासना सौति मोटी तो महाराद लोयाना सात्मा वजचनामरत में एव बोले छे कोईक साधने करें ब्रह्म सुरुपने पाम्यो होई तो पन जो प्रत्यस्क्ष भगवनने एविरिते न जाने तो महाराद के ने पुरो गनानी न केवाई प्रत्यस्क्ष भगवनने न जाने तो महाराद के पुरो गनानी न केवाई आपड़े अकलुच समझमानु छे सु जे अक्षर धाम्मा छे तेज आ छे अने आही छे तेज मुर्ती धाम्मा छे एव अपरोक्ष गदान महाराद ने विशे थासे त्यारेज साचो सत्संग मेलो छे साचो सत्संग मेलो छे साचो सत्संग थे तयो चे साचो सत्संग सम्झाव छे assassya छे जरे अक्ष धाम्मा छे महाराज छे महाराजने मुक्तो लिए प्रगत मीडाचे गद अन्गिय अड़ा प्रक्रण ौ अड़ातवित प्र सीनमुर्थ १। अधिननों नहूमू तेरमू, आवधाँ वच्णामुत्मां महराज एज बुइला छे महराज अधरतिया पर प्रगट हो ये संतो प्रगट हो ये मुक्तो प्रगट हो ये प्रगट जानी ने एक दन्नवत प्रणाम करे तो आत्यांती कल्यान थे जाई एक चदनवतो रागवानन्द स्वामी गोलेडा गमना राणो रागव वस्रामने बिन अचार भायो तग्या लोया नत्रिया वच्रामतमा जेनू नाम महारेजे लेखुचे इना बापुजी इना पिताजी जगन्नात पूरी थी द्वारिकासु दिदंडवत करता करता जताता तो यह प्रग रामानन्द समय गिदू तमारा दिक्राने प्रगड भगुपश्राथ